Hey everyone, welcome to your own study channel that is the Study 24 Official. मैं हूं प्रियंका और आज हम बात करने जा रहे हैं किशोरावस्था के बारे में, जिसे हम Adolescence के नाम से जानते हैं। तो चलिए जानते हैं Adolescence की फीचर्स, इसकी डेफिनेशन, क्या इसमें महत्वपूर्ण ऐसी चीज़ें हैं जो कि बाकी अवस्थाओं से अलग हैं। सो लेट्स स्टार्ट। ये जो किशोरावस्था है ये 12 से 18 वर्ष का जो टाइम पीरियड होता है उसमें ये अवस्था देखने को मिलती है। इसके साथ इसमें जो शारीरिक विकास होता है वो काफ़ी तेज़ी से देखने को मिलता है। जैसे यहाँ पे बताया गया है किशोरावस्था में बालक को अनेक परिवर्तनों से गुजरना पड़ता है। इस स्टेज के अंदर काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन होते हैं बालक के अंदर, चाहे बालक हो चाहे बालिका हो। क्यों? क्योंकि उसमें काफ़ी ज़्यादा हार्मोनल चेंजेस होते हैं। हार्मोनल चेंजेस क्यों होंगे? क्योंकि ये जो टाइम है ये प्यूबर्टी का टाइम है, इसमें काफ़ी ज़्यादा हार्मोन्स बनते हैं, जिसकी वजह से जो चाइल्ड है, पहले वो चाइल्ड था, किशोरावस्था से पहले वो चाइल्ड था, लेकिन जैसे ही किशोरावस्था आरंभ हो जाती है इसका मतलब है कि अब वो मैच्योरिटी में अपना कदम रखने वाला है। तो ये जो मैच्योरिटी लेवल आता है ये हार्मोन्स की वजह से ही आता है। इसीलिए ये बात बोली गई है कि किशोरावस्था के अंदर काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन देखने को मिलते हैं। इसीलिए जो हमारे साइकोलॉजिस्ट स्टेनले हॉल हैं, इन्होंने कहा था कि किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तनाव, तूफान तथा विरोध की अवस्था है। इसीलिए ये जो हमारे साइकोलॉजिस्ट स्टैनले हॉल हैं, इन्होंने ये बात की थी कि किशोरावस्था काफ़ी ज़्यादा संघर्ष, तनाव और तूफान की अवस्था है। तो अब देखते हैं कि किशोरावस्था के अंदर कैसे शरीर का विकास होता है। जैसे यहाँ पे बताया गया है कि भार का विकास, कैसे वेट बढ़ता है। बालिकाओं की अपेक्षा बालकों का भार अधिक बढ़ता है। अगर कंपैरिजन किया जाए तो बॉयज़ का जो वेट होता है वो लड़कियों के कंपैरिजन से ज़्यादा बढ़ता है। इसके आगे बताया गया है 13 से 14 वर्ष की आयु में लड़कियों में प्रजनन क्षमता उत्पन्न हो जाती है, मतलब जो लड़कियां होती हैं वो रिप्रोड्यूस करने के लिए काबिल हो जाती हैं इस एज में पहुंचते पहुंचते। आगे बताया गया है 15 से 16 वर्ष की आयु में लड़कों में पिता बनने के गुण उत्पन्न हो जाते हैं। और ये क्यों हुए चेंजेस? क्योंकि उसमें हार्मोन चेंज हो रहे हैं। इसमें आपको सबसे बड़ी बात यही है कि इसमें जो है वो हार्मोन्स काफ़ी ज़्यादा बनते हैं, जिसके लिए वो मैच्योरिटी लेवल में आ जाते हैं, चाहे लड़के हो चाहे लड़कियां हो। लंबाई का विकास बालिकाओं का 11 से 15 वर्ष की आयु में तीव्र गति से चढ़ता है, जबकि 15 से 18 वर्ष की आयु में बालकों की ऊंचाई बड़ी तेज़ी से बढ़ती है। अब ये जो डाटा दिया गया है एग्जैक्टली यही डाटा तो नहीं, लेकिन इसके आसपास का डाटा भी अगर हमें एग्जाम में मिल जाए, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं कि कौन सी एज में कौन से चेंजेस आए, क्या हुआ, कब हार्मोनल चेंजेस आते हैं, कौन सी अवस्था कौन सी एज में देखने को मिलती है। तो ये जो डाटा है आपको ये नोट करना है। आपको नोट क्या करना है, हम सभी इस फेज से गुजरे हैं, ठीक है ना। तो बस ये जो फीचर्स हम देखते जा रहे हैं अपने साथ कोरिलेट करते जाइए कि हाँ हमारे साथ ये चेंजेस हुए हैं, तो हम काफ़ी ईजिली इसको समझ सकते हैं। जैसे आगे नोट दिया गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, लड़कियों में पंद्रह और लड़कों में अठारह के बाद लंबाई में कमी आ जाती है। मतलब कि इससे पहले जो ग्रोथ होनी होती है वो हो जाती है, लेकिन इसके बाद कोई भी ग्रोथ नहीं देखने को मिलती है। लड़कियों में पंद्रह वर्ष तक और लड़कों में अठारह वर्ष तक। हड्डियों का विकास इस अवस्था में आते आते हड्डियाँ आपस में जुड़ जाती हैं, जिससे उनकी हड्डियों की संख्या 206 हो जाती है। इससे पहले अगर हमने देखा हो जो हमारी शैशवावस्था है, जिसे हम इन्फेंसी स्टेज के नाम से जानते हैं, उस स्टेज के अंदर जो बच्चे की हड्डियाँ होती हैं उसकी जो संख्या होती है वो होती है 270 और इस अवस्था में पहुँचते पहुँचते 270 से 206 हो गई। ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए जिस टाइम इन्फेंसी स्टेज होती है बच्चा काफ़ी फ्लेक्सिबल होता है और वो जो फ्लेक्सिबिलिटी होती है वो सिर्फ और सिर्फ उन हड्डियों की ही वजह से ही होती है। उनको हम हड्डियों का नाम नहीं दे सकते हैं, उनको हम प्रॉपर वे में अगर बोलना चाहें तो हम बोल सकते हैं कि वो कार्टिलेज की फॉर्म में होती हैं। कार्टिलेज जो है वो फ्लेक्सिबल होती हैं, जिसकी वजह से जो बच्चा है काफ़ी फ्लेक्सिबल होता है। हमने देखा होगा कि जो छोटा बच्चा होता है वो कितना फ्लेक्सिबल होता है, कैसे घूम जाता है, कैसे भी कहीं भी पलटी मार लेता है, ठीक है ना। तो ये किसकी वजह से? क्योंकि उस टाइम उसकी जो हड्डियाँ होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में होती हैं और वो आपस में जुड़ी नहीं होती हैं। लेकिन किशोरावस्था में पहुँचते पहुँचते इन हड्डियों का नंबर जो है वो एग्जैक्ट हो जाता है, जो कि है 206। इसके बाद ना तो कम होंगी ना ही ज़्यादा होंगी। अब बात करते हैं सामाजिक विकास की। कैसे कैसे सामाजिक विकास जो होता है किशोरावस्था के अंदर कैसे देखने को मिलता है। इस अवस्था में समाज सेवा काफ़ी होती है। इस अवस्था के अंदर जो बालक या बालिका है उसके अंदर समाज सेवा काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है, वो समाज के लिए कुछ करना चाहता है। इसमें सांवेगिक विकास भी काफ़ी होता है। यहाँ पे अगला जो पॉइंट है वो सांवेगिक विकास है, यहाँ पे मैंने मेंशन नहीं किया है। तो ये जो विकास है ये किशोर प्रेम, दया, क्रोध, घृणा, सहानुभूति आदि संवेग स्थायी रूप से धारण कर लेता है तथा इन पर उसका नियंत्रण नहीं रहता है। किशोरावस्था में काफ़ी ज़्यादा दया, क्रोध, घृणा, सहानुभूति ये जो फीचर्स हैं ये काफ़ी देखने को मिलते हैं। और ऐसा देखने को भी मिलता है कि अगर कभी क्रोध भी आए, कभी किसी से घृणा भी हो, तो इन चीज़ों के ऊपर उसका कभी भी नियंत्रण नहीं रहता है, उसका कंट्रोल नहीं रहता है। किशोरावस्था के अंदर बालक या बालिकाओं में ईश्वर व धर्म में आस्था काफ़ी ज़्यादा होती है। इसके साथ इस स्टेज के अंदर सजने संवरने की प्रबल इच्छा होती है। स्थिरता व समायोजन का अभाव, उसमें कभी भी कॉन्स्टेंसी नहीं रहती है, उसका मन जो है वो हमेशा ही मचलता रहता है, उसको कभी भी एक जगह कांस्टेंट लेवल के ऊपर वो नहीं सोच सकता है, कभी वो कभी भी वो ठहर नहीं सकता है। इसके साथ हम बोल सकते हैं कि इस स्टेज के अंदर जो बालक या बालिका है वो स्वतंत्र रहना चाहता है, वो इंडिपेंडेंट रहना चाहता है और उसके अंदर विद्रोह की भावना काफ़ी ज़्यादा होती है किशोरावस्था के अंदर।
और इसीलिए ये जो मैंने पॉइंट आपको बताया है कि साइकोलॉजिस्ट जो हमारे स्टेनले हॉल हैं, इन्होंने ये बात बोली थी कि इस स्टेज के अंदर जो किशोर है वो काफ़ी संघर्ष, तनाव, तूफान तथा विरोध की अवस्था में होता है, इसीलिए इसको ऐसा बोला गया है किशोरावस्था की स्टेज को। अब जो भी हमने यहाँ पे पढ़ा है इसी से सारे क्वेश्चंस आते हैं, इसी डाटा से आएंगे, इसके बाहर कुछ नहीं आएगा। ट्वेंटी फोर ऑफिशियल के ऊपर मैं आपको थ्योरी करवा रही हूँ, लेकिन स्टडी किंगडम जो हमारा दूसरा चैनल है उसके ऊपर मैं काफ़ी डिटेल में इनके एमसीक्यूज़ करवा रही हूँ, तो आप उसका फ़ायदा ले सकते हैं। यहाँ पे आपको थ्योरी पार्ट करवाया जाएगा, दूसरे में आपको एमसीक्यूज़ करवाए जाएंगे। So thank you so much for watching the video.